मेरे प्यारे देश स्वाशियों, जब आपसे कोई टूरिस्ट हब गोवा की बात करता है, तो आपके मन में क्या खयाल आता है? स्वाबाविक है, गोवा का नाम आते ही सबसे पहले, यहां की खुबसुरत कोश्ट लाइन, बीचीज और पसंदिदा खान पान की बाते ध्यान म आने लगती है, लेकिन गोवा में इस महिने कुछ ऐसा हुआ, जो बहुत सुर्खियों में है, आज मन की बात में, मैं इसे आप सब के साथ साजा करना चाहता हूँ, गोवा में हुआ यह इवेंट है, परफल फेस्ट, इस फेस्ट को 6 से 8 जनवरी तक, पंजी में आहुचित किया गया, दिव्यांग जनों के कल्यान को लेकर, यह अपने आप में एक अनूठा प्रयास था, परफल फेस्ट कितना बड़ा मौका था, इसका अंदाजा, आप सभी इस बात से लगा सकते हैं, कि पचास हजार से भी जादा हमारे भाईबेन इसमें शामिल हुए, यहां आ अब मिरामार बीच घूमने का भरपूर आनंद उठा सकते हैं, दरसल मिरामार बीच हमारे दिव्यांग भाई बहनों के लिए गोवा के एकसेसेबल बीचीद में से एक बन गया है, यहां पर क्रिकेट टूर्नमेंट, टेबल टेनिस टूर्नमेंट, मेरथन कंपेटिशन के स यहां यूनिक बढ़ वाचिंग प्रोग्रेम के अलावा एक फिल्म भी दिखाई गई, इसके लिए विशेस इंतजाम किये गए थे, ताकि हमारे सभी दिव्यांग भाई बहन और बच्चे इसका पूरा आनन ले सके, परपल फेस की एक खास बात इसमें देश के प्राइव को शोकेश किया गया जो दिव्यांग फ्रेंडली है, इस फेस्ट में दिव्यांग कल्यान के प्रती जागरुकता बढ़ाने के अनेक प्रयास देखे गए, परपल फेस्ट को सफल बना ले के लिए मैं इसमें हिस्सा लेने वाले सभी लोगों को बढ़ाई देता हूं, इसक एकसिसिबल इंडिया के हमारे वीजन को साकार करने में इस प्रकार के अभियान बहुत ही कारगर साबित होंगे।